नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, विधवा तलाकशुदा महिला पेंशन। इस पेंशन योजना के अंतर्गत तीन हजार रुपये, तीन हजार रुपये इस तारीख में आ गई पेंशन सीधे लाभार्थियों के बैंक खाते में ये पेंशन पेमेंट ट्रांसफर कर दिया गया है। सभी को तीन तीन हजार रुपये पेंशन मिल चुकी है, जिसका यहाँ पर हम आपको एक प्रूफ दिखाने वाले हैं। आप स्वयं देख लीजिएगा कि किस तारीख में ये पेंशन पेमेंट सरकार की तरफ से किया गया है। यहाँ पर हम आपको प्रूफ के साथ जानकारी देने जा रहे हैं। यदि आप भी एक पेंशन धारक हैं, आप भी सरकार से विधवा महिला या तलाकशुदा महिला किसी भी एक पेंशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आज की यह जानकारी, यह खबर आपके लिए ही है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। इस समय जो आप देख रहे हैं यह पी एफ एम एस की ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपको पेंशन पेमेंट स्टेटस दिखाया जा रहा है, जो कि एक विधवा महिला या आप कह सकते हैं तलाकशुदा महिला का यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं assistance to destitute women and mother, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। अब यहाँ पर सबसे पहले पेंशन धारक का एप्लीकेशन आईडी नंबर होता है, पेंशन धारक का नाम होता है, बेनिफिशरी कोड और एजेंसी कोड। अब जो पर्सनल था वे यहाँ पर हमने हाइड किया हुआ है, अकाउंट नंबर भी यहाँ पर हमने हाइड किया हुआ है। सरकार की तरफ से इन पेंशन धारक को अकाउंट बेस्ड पेमेंट किया जा रहा है। तीन हजार रुपये यहाँ पर आप पेंशन अमाउंट देख सकते हैं। अब पांच स्टेप में ये पेंशन राशि सीधे राज्य सरकार की तरफ से लाभार्थी के बैंक खाते में ट्रांसफर की जाती है। पहला स्टेप है रिक्वेस्ट डेट का, जो कि 20 अगस्त को पूरा हुआ। दूसरा स्टेप वैलिड स्टेटस का, जो कि 20 अगस्त को वैलिड हो चुका है। तीसरा स्टेप है फंड स्टेटस का, अप्रूव्ड बाय एजेंसी, जो कि 20 अगस्त को अप्रूव्ड हुआ।
इसके बाद ये चौथा स्टेप आप देख सकते हैं फाइल स्टेटस का, ये चौथा स्टेप है। इसमें बैंक रिसीव 20 अगस्त 2024 देखिए लिखा हुआ है। अब जो पांचवा स्टेप है यानी कि क्रेडिट स्टेटस का, पेमेंट सक्सेस का, किस तारीख में पेमेंट सक्सेस हुई है आपके बैंक खाते में, वह तारीख चलिए यहाँ पर अब हम आपको दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पर आप अमाउंट देख सकते हैं तीन हज़ार रुपये लिखा हुआ है। अब यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं, ध्यान से आपको समझना है। अब जैसे यहाँ पर हमने स्क्रॉल डाउन किया, अब ये तो P F M S transaction I D number है और यू टी आर नंबर है जो कि हमने पहले ही हाइड किए हुए हैं। बैंक ट्रांजैक्शन डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं 21 अगस्त 2024 लिखा हुआ है, यानी कि 21 आठ 2024 ये तारीख है। और जो क्रेडिट डेट है, क्रेडिट डेट यहाँ पर आप देख सकते हैं 21 आठ 2024, यानी कि 21 अगस्त 2024 को इन लाभार्थी को तीन हज़ार रुपये पेंशन के मिल चुके हैं। बैंक खाते में इनके तीन हज़ार रुपये क्रेडिट हो चुके हैं इक्कीस आठ दो हज़ार चौबीस को। अब देखिए यहाँ पर हम आपको प्रूफ के साथ जानकारी दे रहे हैं। आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से अपना पेंशन पेमेंट स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं, क्या तरीका है, क्या प्रोसेस है, कैसे देखा जाता है, सभी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो के माध्यम से मिलने जा रही है। अब यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 21 आठ 2024 को जो विधवा महिला, तलाकशुदा महिलाओं को पेंशन दी जा रही है वह जुलाई महीने की है। जी हाँ, जुलाई महीने की पेंशन है जुलाई 2024 को, और अगस्त महीने में सरकारी लाभार्थियों को दे रही है। तीन हजार रुपये पेंशन पेमेंट सरकार की तरफ से किया जा रहा है। अब जैसे ध्यान से आप समझिए, जनवरी महीने की पेंशन सरकार ट्रांसफर करती है फरवरी महीने में, फरवरी महीने की पेंशन ट्रांसफर करती है मार्च के महीने में, मार्च की पेंशन अप्रैल में, अप्रैल की जून में, माफ़ कीजिएगा अप्रैल की यहाँ पर जो पेंशन दी जाती है, जो अप्रैल महीने की पेंशन है वह आपको मई में मिलेगी, मई महीने की मिलेगी जून में, और जून में मिलेगी जुलाई में, और जो जुलाई महीने की पेंशन है वह मिलेगी आपको अगस्त में। तो देखिए ये एक सीक्वेंस होता है, ये एक तरीका होता है। अब वर्तमान में जो आपको पेंशन दी जा रही है वह जुलाई महीने की है, जे यू एल वाई, जुलाई 2024 महीने की पेंशन है और सरकार आपको अगस्त महीने में ट्रांसफ़र कर रही है। अब जो अगस्त महीने की पेंशन होगी वह आपको सितंबर, सितंबर महीने मिलेगी 2024 के। इस महीने में आपको अगस्त महीने की पेंशन मिलेगी और तीन हज़ार रुपये प्रति महीना ये पेंशन, पेंशन सरकार लाभार्थियों को देती है, यानी कि हर महीने तीन तीन हज़ार रुपये सरकार लाभार्थियों बैंक खाते में ये पेंशन पेमेंट करती है। अब कैसे आप अपना पेंशन पेमेंट स्टेटस देख सकते हैं, उससे पहले यहाँ पर हम आपको जानकारी दे देते हैं कि किस राज्य में तीन हज़ार रुपये प्रति महीना सरकार पेंशन दे रही है।
अब देखिए, जो दिल्ली का शॉर्ट नेम है वह है डीएल, उत्तर प्रदेश का है यूपी, और आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे कि महाराष्ट्र को लिखा जाता है एमएच और हरियाणा को लिखा जाता है एचआर। तो इसी प्रकार से आप हरियाणा का शॉर्ट नेम यहाँ पर आप देख सकते हैं एचआर लिखा हुआ है। तो आप कह सकते हैं कि हरियाणा राज्य में ये पेंशन पेमेंट किया जा रहा है। और हरियाणा हरियाणा राज्य में कुल 22 राज्य, माफ़ कीजिएगा 22 ज़िले हैं। हरियाणा राज्य में कुल 22 ज़िले हैं और इस तारीख में ज़्यादातर ये पेंशन पेमेंट सरकार की तरफ से किया गया है विधवा महिलाओं के बैंक खाते में, तलाकशुदा महिलाओं के बैंक खाते में। आप कैसे अपना पेंशन पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं उसकी जानकारी चलिए अब हम आपको दे देते हैं। प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले जितने भी विधवा महिलाएं और तलाकशुदा महिलाएं हैं वे कैसे अपना पेंशन पेमेंट स्टेटस घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से चेक कर सकती है। चेक करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना होता है और यहाँ पर आपको लिखना है पी एफ एम एस। चलिए हम लिख देते हैं और लिखकर जैसे हमने इसको सर्च किया हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको P F M S official website पर क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम, ये पी एफ एम एस की फुल फॉर्म है। यदि आपके सामने इस तरह का पेज ओपन नहीं हो रहा है तो तीन लाइन, तीन बिंदु यहाँ पर आपको नज़र आ रही होगी। इन तीन बिंदी पर आपको क्लिक करना है एक बार। जब आप इस पर क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा और यहाँ पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइट अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन कर लेनी है। यहाँ पर क्लिक करके जब आपके मोबाइल फ़ोन में डेस्कटॉप साइट ओपन हो जाएगी तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको तीन लाइन नज़र आ रही होगी, इन तीन लाइन पर आपको क्लिक करना है। जब आप क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा और यहाँ पर देखिए आपके सामने आपको क्लिक करना है पेमेंट स्टेटस पर। जी हाँ, इस पेमेंट स्टेटस पर आपको क्लिक करना है। ये रहा, चलिए हम पेमेंट स्टेटस पर क्लिक कर देते हैं। देखिए दोबारा से देखिए, जो पेमेंट स्टेटस है ये लिखा पेमेंट स्टेटस, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया ये सभी ऑप्शन हमारे सामने ओपन हो चुके हैं। इसमें से एक ऑप्शन आपको डीबीटी स्टेटस ट्रैकर का लिखा मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है डीबीटी स्टेटस ट्रैकर पर। अब जैसे हमने इस पर क्लिक किया हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हुआ। अब जितनी भी विधवा महिला, तलाकशुदा महिला है, यदि वे पेंशन पेमेंट चेक करना चाहती हैं तो यहाँ पर क्लिक करके उनको अपनी कैटेगरी का चुनाव करना होता है। अब जो हरियाणा राज्य के पेंशन धारक हैं उनकी कैटेगरी है haryana state pension scheme, यहाँ पर क्लिक करके इसको उनको चुनाव करना है। अब जैसे हमने चुनाव किया, अब जो पेंशन का एप्लीकेशन आईडी नंबर है या पेंशन का रजिस्ट्रेशन संख्या है, इस कॉलम में बॉक्स में आप दर्ज कर दीजिए।
आपकी फ़ोन की स्क्रीन पर जो ये वर्ड वेरिफिकेशन कोड होगा, जब आप चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है। जैसे ये सभी जानकारी, ये दो जानकारी आपको भरनी होती है। जैसे आप भर देंगे उसके बाद यहाँ पर आपको सर्च का आइकन नज़र आया होगा। इस सर्च के आइकन पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने आपकी पेंशन का पेमेंट स्टेटस ओपन हो जाएगा। किस महीने की पेंशन आपकी रुक रही है और किस महीने की पेंशन आपको दी गई है, यदि दी गई है तो किस तारीख में दी गई है और यदि पेंडिंग है तो कब से पेंडिंग है और कहां पर पेंडिंग है, ये सभी जानकारी आप देख सकते हैं। और ये सभी जानकारी आप पी एफ एम एस की ऑफिशियल वेबसाइट से चेक कर सकते हैं। तरीका हमने आपको बता दिया है। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक, एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।